दोस्तों, पाकिस्तान आए दिन अपना मजाक उड़वाता ही रहता है। कभी अजीबोगरीब बयान से तो कभी ओछी हरकत कर लोगों को हंसने और गुस्साने का मौका दे ही देता है। आइए हम आपको बताते हैं कि अब पाकिस्तान ने क्या कर दिया है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। दोस्तों, हाल ही में एंटरटेनमेंट का साधन बनाई है पाकिस्तानी गायिका रबी पीरजादा। पाकिस्तान की इस गायिका ने बेहद अलग और बेहुदा ढंग से प्रधानमंत्री मोदी को धमकी दी है। पीरजादा ने कथित तौर पर विस्फोटकों से भारी एक जैकेट पहने हुए अपनी तस्वीर को सोशल मीडिया पर साझा किया है और उन्होंने भारत और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ धमकी भरी बातें लिखी हैं। पीरजादा ने सोचा कि इस तस्वीर को पोस्ट करने के बाद उनकी वाहवाही होगी, लेकिन इसके उलट वह मजाक का पात्र बन गई। ट्विटर यूजर्स उनकी इस ड्रेस को लेकर चुटकी ले रहे हैं। भारत के एक यूजर का कहना है कि रबी खुद को कराची फैशन वीक के लिए तैयार कर रही हैं। दूसरे यूजर का कहना है कि कहीं वह दिवाली के मौके पर फट ना जाए। एक यूजर ने पाकिस्तान की सरजमी पर पलने वाले आतंकियों को लेकर तंज कसते हुए इसे पाकिस्तान की राष्ट्रीय ड्रेस बताया है। यूजर ने लिखा है, आप पाकिस्तान के प्रारंभिक पहनावे में काफी अच्छी लग रही हैं। वहीं एक यूजर ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान से अनुरोध किया है कि वह इसे पाकिस्तान की नेशनल ड्रेस करार दे दे। वैसे यह पहली बार नहीं है जब पाकिस्तानी गायिका ने इस तरह की हरकत की हो। सितंबर में उन्होंने एक सांप और मगरमच्छों वाला एक वीडियो पोस्ट किया था, जिसमें उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी पर सांपों से हमले की धमकी दी थी, क्योंकि भारत ने जम्मू कश्मीर के विशेष राज्य का दर्जा वापस लिया था। इस वीडियो के साथ रबी ने लिखा था कि वो एक कश्मीरी लड़की को भारत के खिलाफ जंग के लिए तैयार कर रही हैं। धन्यवाद।